नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel stock experts में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि nifty 50 और सेंसेक्स में आखिर हमें इतनी गिरावट क्यों देखने मिली। अगर हम ऑलमोस्ट देखें तो nifty 50 और सेंसेक्स में ऑलमोस्ट दोस्तों हमें दो परसेंट की गिरावट देखने मिली, जो कि निफ्टी में दोस्तों 300 परसेंट के आसपास था, माफ़ कीजिएगा 300 पॉइंट के आसपास था, और सेंसेक्स में दोस्तों लगभग हज़ार पॉइंट के करीब ये हमें दिखने मिला। तो ये गिरावट दोस्तों हमें काफ़ी ज़्यादा देखने मिला। इसके वजह से मार्केट में काफ़ी सारे investors का पैसा भी लूज़ हुआ है। इसके पीछे का हम रीज़न देखेंगे कि आखिर में हमें दोस्तों इतनी गिरावट क्यों देखने मिली, इसके पीछे का रीज़न क्या था। और आफ्टर आफ्टरनून के बाद देखें, यानी कि आफ्टरनून में, यानी दोस्तों अगर हम दोपहर की बात करें तो दोपहर के बाद हमें सेंसेक्स और निफ्टी में थोड़ी सी बढ़त देखने मिली, यानी कि अगर हम देखें तो रिकवरी हमें देखने मिला और ये भी हमें काफ़ी अच्छा देखने मिला। लगभग एक परसेंट के आसपास मार्केट वापस रिकवर कर गया। तो ये तो अच्छी बात थी, लेकिन इसके पहले अगर हम देखें तो मार्केट इतना गिरा क्यों, इसके पीछे का रीज़न क्या था, यही आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो अगर आप दोस्तों हमारे चैनल पर नए होंगे तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो के साथ। दोस्तों जैसे कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे, अभी मार्केट क्लोज हो चुका है। nifty 50 हमें 17,748 के करीब देखने मिल रहा है। वही अगर हम सेंसेक्स की बात करें दोस्तों तो ये 59,667 पर स्टैंड आउट कर रहा है। और मॉर्निंग में दोस्तों अगर हम देखें तो nifty 50 में हमें सुबह से ही गिरावट देखने मिली थी, मार्केट नेगेटिव साइड में ओपन ही हुआ था। उसके बाद से दोस्तों अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट ढाई बजे तक मार्केट गिरता हुआ ही नज़र आया और काफ़ी ज़्यादा गिरा दोस्तों, लगभग दो परसेंट की गिरावट थी, 300 पॉइंट प्लस निफ्टी गिरा, सेंसेक्स दोस्तों हज़ार पॉइंट के करीब गिरा है। इसके पीछे का रीज़न अगर हम देखें तो सबसे पहला रीज़न दोस्तों प्रॉफिट बुकिंग थी। अगर हम देखें तो मार्केट दोस्तों ऑलमोस्ट पिछले तीन चार दिनों से काफ़ी अच्छा खासा हमें बढ़ते हुए ही नज़र आ रहा था। अगर आप पिछले पाँच दिनों का दोस्तों चार्ट भी देखेंगे तो आपको यहाँ पे नज़र आएगा nifty 50 17,551 से दोस्तों लगभग 18,000 के आसपास भी गया था। और उसके बाद से दोस्तों अगर हम देखें तो उसके बाद से ही हमें गिरावट देखने मिली। इसके पीछे प्रॉफिट बुकिंग सबसे पहला यहाँ पे देखा जा रहा है कि प्रॉफिट बुकिंग दोस्तों सबसे पहला रीज़न है जिसके वजह से आज हमें मार्केट में गिरावट देखने मिला। खासकर अगर हम देखें तो IT sector में दोस्तों हमें गिरावट देखने मिला। उसके बाद अगर हम देखें दोस्तों तो एवरग्रैंडी का यहाँ पे आ रहा है, एवरग्रैंडी ग्रुप चाइना दोस्तों आपने ज़रूर सुना होगा एवरग्रैंडी के बारे में। ये दोस्तों बैंक्रप्सी से रिलेटेड इनका इशू चल रहा है चाइना में और ये दोस्तों बहुत बड़ी कंपनी है। अगर हम देखें तो इसके ऊपर 300 बिलियन डॉलर का कर्जा है और ये दोस्तों बैंक्रप्सी के लिए फ़ाइल करने वाले हैं। इससे रिलेटेड भी दोस्तों यहाँ पे इशू चल रहा है चाइना में। वेल, यहाँ पे भी अगर हम देखें तो दोस्तों यहाँ चाइना इसे सॉल्व करने की कोशिश कर रहा है, बट इससे रिलेटेड भी अभी काफ़ी सारा कंसर्न है चाइना में, जिसके वजह से हमें वापस से मार्केट में गिरावट देखने मिला। और थर्ड रीज़न दोस्तों अगर हम देखें तो डॉलर इंडेक्स और ग्लोबल बॉन्ड्स हैं, इन दोनों में दोस्तों हमें राइज देखने मिला है, जिसके वजह से यहाँ पे हमें मार्केट में डाउन देखने मिला।
दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि अगर ग्लोबल बॉन्ड्स में दोस्तों अगर हमें राइज देखने मिलेगा तो थोड़ा बहुत शेयर मार्केट में इसका असर पड़ता है, डाउन जाता है। इसी के वजह से हमें शेयर मार्केट में गिरावट देखने मिला। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप इंडाइसिस के फ्यूचर्स भी देखेंगे तो वो भी नेगेटिव साइड में ही हमें देखने मिल रहे हैं। अगर आप nifty 50 की भी बात करें, nifty 50 फ्यूचर्स की बात करें या डेक्स की बात करें या दोस्तों यूएस 30 की भी बात करेंगे तो ये सारे निफ्टी फ्यूचर्स दोस्तों नेगेटिव साइड में चल रहे हैं। ये भी हमें बड़ा रीज़न देखने मिला। इसके बाद दोस्तों जो लास्ट अगर हम देखें तो आग में घी का काम जो करते हैं दोस्तों वो यूरोपियन मार्केट था। यूरोपियन मार्केट भी दोस्तों नेगेटिव साइड में ही काफ़ी काफ़ी ज़्यादा हमें देखने मिला और उसमें भी दोस्तों हमें फॉल नज़र आ रहा है। ये कुछ रीज़न्स थे जिसके वजह से आज के दिन हमें मार्केट में दोस्तों नेगेटिव साइड देखने मिली, इतनी बड़ी गिरावट देखने मिली जो कि 300 पॉइंट के आसपास थी। अगर हम सेंसेक्स की बात करें तो हज़ार पॉइंट के आसपास थी। एक बार फिर से दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा, एवरग्रैंडी का रीज़न दोस्तों अभी चाइना में चल रहा है, डॉलर इंडेक्स और ग्लोबल बॉन्ड्स राइज हो रहे हैं, यूरोपियन मार्केट दोस्तों नीचे गिरा है। इंडाइसिस के फ्यूचर भी अगर आप देखेंगे तो नेगेटिव साइड में है और सबसे बड़ा रीज़न दोस्तों अगर हम देखें तो प्रॉफिट बुकिंग है। साथ ही साथ कोविड नाइन्टीन का डेल्टा वेरिएंट भी दोस्तों एक रीज़न हो सकता है जिसके वजह से investors में थोड़ा सा कंसर्न होगा। वेल, इसके बाद दोस्तों अगर हम देखें तो nifty 50 ने वापस एक परसेंट के आसपास की हमें ग्रोथ भी दिखाई और ये ग्रोथ दोस्तों अगर आप देखेंगे तो 17,582 के करीब जब मार्केट था उसके बाद से nifty 50 दोस्तों लगभग 160 180 पॉइंट के आसपास बढ़ता हुआ नज़र आया। इसके पीछे अगर हम देखें तो यहाँ पे मार्केट को सपोर्ट दिया गया और काफ़ी अच्छा सपोर्ट दोस्तों हमें रिलायंस के स्टॉक से देखने मिला, यानी कि रिलायंस के शेयर से। और इसमें अगर हम देखें तो आज ही के दिन इसने अपना 52 वीक हाई टच भी किया है जिसके वजह से मार्केट को काफ़ी अच्छा सपोर्ट मिला। साथ ही साथ पावर सेक्टर से, ऑयल एंड गैस और मेटल सेक्टर से दोस्तों हमें ख़रीदारी देखने मिली, यानी कि बाइंग साइड देखने मिला। ये दोस्तों दो चीज़ें थी जिसके वजह से मार्केट ने वापस कमबैक किया और यहाँ पे हमें बाइंग देखने मिली। 180 पॉइंट्स के साथ दोस्तों मार्केट ने कमबैक किया और लगभग अगर हम देखें तो अब मार्केट 0.68% के आसपास ही गिरावट पे है। वेल, अगर हम nifty 50 की दोस्तों बात करें तो इसका जो सबसे बड़ा सपोर्ट लेवल है वो 17,600 के करीब है, जिसके पास से दोस्तों अगर आप आज के दिन भी देखेंगे तो nifty 50 का जब ये सपोर्ट लेवल टूटा तो वापस से दोस्तों यहाँ पे बाइंग शुरू हो गई और ये काफ़ी डिमांड जोन माना जाता है 17,600 अभी के लिए दोस्तों। इसी के वजह से यहाँ पे दोस्तों वापस बाइंग चालू हो गई और यहाँ पे मार्केट ने रिकवरी दिखा दी। इसके बाद से दोस्तों अगर हम सबसे बड़ा सपोर्ट देखें तो nifty 50 का सबसे बड़ा सपोर्ट 17,350 के करीब है, लेकिन यहाँ तक दोस्तों मार्केट जाएगा नहीं। अगर हम देखें ज़्यादा अगर ख़राब न्यूज़ आ जाती है तो मे बी मार्केट जा भी सकता है। तो ये सबसे बड़ा सपोर्ट का काम करेगा 17,350, लेकिन उससे पहले भी दोस्तों काफ़ी अच्छा खासा सपोर्ट है मार्केट के पास 17,600 के करीब। तो ये दो सपोर्ट दोस्तों काफ़ी अच्छा काम कर रहे हैं मार्केट के लिए, जिसके वजह से अगर आप आज के दिन भी देखेंगे तो मार्केट में हमें अपर साइड देखने मिला, मार्केट वापस से कम बैक किया।
तो ये दोस्तों दो चीज़ें थी जिसे आपको ध्यान में रखना है। बाकी अगर हम शेयर मार्केट की बात करें दोस्तों तो गिरना चढ़ना इसका काम ही है। दोस्तों जब आप देखेंगे कभी भी मार्केट डायरेक्टली सीधा नहीं जाता है, उसमें थोड़ी बहुत हमें गिरावट देखने मिलती है और वापस मार्केट कम बैक भी करता है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो अभी के लिए काफ़ी investors इंतज़ार कर रहे हैं कि कब nifty 50 दोस्तों अपना 18,000 का लेवल तोड़ेगा, 18,000 के पार जाएगा। और अगर हम देखें तो ये होने भी वाला था, लेकिन यहाँ पे हमें प्रॉफिट बुकिंग की वजह से ये इसमें हमें गिरावट देखने मिली। वेल, यहाँ पे अगर as a long term investors की बात करें दोस्तों तो उनके लिए ज़्यादा कंसर्न है नहीं। लॉन्ग टर्म investors को दोस्तों इसमें ज़्यादा कुछ होता नहीं है। अगर वो लॉन्ग टर्म के लिए किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करते हैं तो उन्हें ही फ़ायदा है एट ऑल, सभी साइड से दोस्तों उन्हें अच्छे फ़ायदे मिलते हैं। तो यहाँ पे अगर हम देखें जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर्स होते हैं दोस्तों उनके लिए यहाँ पे घाटा होता है जब कभी भी nifty 50 या सेंसेक्स नीचे गिरता हुआ हमें नज़र आता है। ये बड़ी बातें हैं। वेल, इसी के साथ दोस्तों ये वीडियो भी हम समाप्त करना चाहेंगे। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नीचे कमेंट बॉक्स में दोस्तों आप हमसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं, साथ ही साथ अपनी राय भी रख सकते हैं दोस्तों। ये it's always welcome for you. और इसी के साथ ये वीडियो भी हम समाप्त करेंगे। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।